सनातन।
लोकसभा का चुनाव एक तरफ जहाँ अपने चरम पर है तो वहीं दूसरी ओर सभी पार्टियाँ अपने अपने संगठन को मजबूत करने में लगातार जुटी हुई हैं। इसी बीच उत्तर प्रदेश में बसपा से एक बड़ी खबर सामने निकल कर आई है। दरअसल बसपा सुप्रीमो मायावती ने अपने उत्तराधिकारी व नेशनल कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद को मैच्योर न होने के कारण का हवाला देते हुए सभी पदों से निष्कासित कर दिया है, जिसके बाद से ही सभी विपक्षी पार्टियाँ बसपा पर तंज कस रही हैं। इंडिया गठबंधन के नेताओं ने बसपा पर आरोप लगाते हुए कहा कि बीएसपी बीजेपी की बी टीम है, जो बीजेपी के इशारे पर काम करती है, क्योंकि आकाश आनंद के बीजेपी पर हमलावर होते ही मायावती ने उनको अपने उत्तराधिकार से हटा दिया है। हालाँकि आकाश आनंद ने विपक्ष के इन आरोपों का खंडन करते हुए कहा कि मैं भीम मिशन के लिए और अपने समाज के लिए अंतिम सांस तक लड़ता रहूँगा।
चलाता है। साथियों, इन सरकारों ने, भाजपा की सरकार बुलडोजर की सरकार नहीं, यह आतंकवादियों की सरकार है। अपनी आवाम को गुलाम बनाकर रखा है। ऐसी सरकार का समय आ गया है अब खत्म होने का, और यहाँ पर बहुजन समाज पार्टी की सरकार बनाकर बहन जी को प्रधानमंत्री बनाकर यहाँ पे उत्तर प्रदेश में बहुजन समाज पार्टी का राज कायम करने का।
लंदन से एमबीए की पढ़ाई करके लौटे आकाश आनंद को मायावती ने अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किया। उसके साथ साथ में उनको नेशनल कोऑर्डिनेटर भी बनाया बसपा का, जिसके बाद 2024 के लोकसभा के चुनाव में आकाश आनंद बिल्कुल आक्रामक नजर आए और बीजेपी पर लगातार हमलावर रहे, जिसको लेकर मायावती ने उनको बीएसपी के नेशनल कोऑर्डिनेटर से हटा दिया और अपने उत्तराधिकारी से भी उनको हटा दिया। जबकि विपक्ष जो है लगातार मायावती पर निशाना साधा कि बसपा जो है बीजेपी की बी टीम है और लगातार आकाश आनंद के हमला करने की वजह से बीजेपी पर बीजेपी जो है बसपा उनको पद से हटा दिया। तो उसके बाद लगातार जो है जिस तरीके से आकाश आनंद बीजेपी पर हमलावर थे, उसको पद से हटाने के बाद आकाश आनंद ने सीधा-सीधा कह दिया कि आकाश आनंद भीम सेना मिशन को लेकर हमेशा लड़ाई लड़ते रहेंगे और लोगों के बीच में, जनता के बीच में हमेशा जाते रहेंगे। मरते दम, यहाँ तक उन्होंने ये भी कह दिया कि आकाश आनंद कि मरते दम तक मैं भीम सेना के साथ हूँ, भीम सेना की जनता के साथ हूँ और हमेशा उनके लिए काम करता रहूँगा, चाहे कोई भी कीमत हमें चुकानी पड़े। कैमरा पर्सन मिथिलेश साथ राजेश यादव, Prime TV.